हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो फ्रेंड्स, आज हम जान लेते हैं, चलिए इस वीडियो में ये ciploxd ड्रॉप के बारे में जो आप ये स्क्रीन पर देख रहे होंगे। ये cipla ब्रांड द्वारा बनाई जाती है, बाकी 10ml का इसका पैकिंग है। और बात करें इसके mrp की तो 20 से 22 रुपीज़ तक इसकी mrp आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो आज मैं आपको इसकी पूरी जानकारी दूंगा कि इसको किस प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है और इसके क्या इसके क्या काम रहते हैं, इसको डॉक्टर भी किस प्रॉब्लम में रिकमेंड करता है और इसका डालने का सही तरीका यानी कि यूज़ करने का सही तरीका क्या रहता है। तो जो ciploxd ड्रॉप है ये cipla ब्रांड द्वारा बनाया जाता है, जो मैंने आपको बताया है। बाकी क्या है कि ये आई एंड ईयर दोनों के काम में आता है, ये एक एंटीबायोटिक एंड एंटी स्टेरॉइड है। जैसे बात करें हम सिप्रोक्स ciprofloxacin एंड dexametasona के साथ में, जो कि आई एंड ईयर दोनों के काम आता है। तो बात करें सबसे पहले eyes के अंदर किस प्रॉब्लम में काम में आता है, तो eyes में होने वाली किसी भी प्रॉब्लम्स को सही करता है। जैसे eyes में रेडनेस हो जाना, ईचिंग होना, या फिर स्वेलिंग वगैरह लगना, या eyeflu होना, या फिर कह सकते हैं conjuctivitis, जिसको कहते हैं कीचड़ होना, यानी कि आंखों में आ, पानी आना, उन सब प्रॉब्लम्स में ये काम करता है eyes के अंदर। बात करें ईयर के अंदर ये क्या काम करता है, ईयर में डालने के बाद में दोस्तों जो इसके काम रहते हैं तो ईयर के अंदर होने वाला पस या मैल या फिर खुजली वगैरह, या फिर ऐसा कान के अंदर कोई दाना वाना निकल आता है तो उसमें भी ये दर्द करने लगता है कान के अंदर, तो उसमें भी दोस्तों इसका काम रहता है। तो बात करें ये इसका जो काम आता है आई एंड ईयर के लिए काम आता है। उसके अंदर जख्म वगैरह जैसे कुछ हो रहा है तो उसमें भी इसका दोस्तों काम रहता है। ये आँख और कान दोनों में काम करता है, तो ये इसके काम रहते हैं। बाकी बात करें इसका डालने का जो तरीका रहता है क्या रहता है, तो यूज़ करने का जो तरीका है तो दो दो बूंद दिन में 3 टाइम इसका आंखों में यूज़ कर सकते हैं। बाकी ध्यान दें, आंखों में यूज़ करने से पहले कोई भी आप कोई भी और दवाई ना डाली हो, थोड़ा सा ध्यान दें। तो ज़्यादातर जो है ये इसका दो दो बूंद दिन में 3 टाइम यूज़ कर सकते हैं। ये बड़े 10 से 15 साल या उससे नीचे 5 साल तक का बच्चा है तो एक एक बूंद दिन में 3 टाइम दिक्कत के ऊपर डलवा सकते हैं। बाकी जो बात करें अब हम कान में डालने की, तो दो दो बूंद कान में भी इसका यूज़ कर सकते हैं दिन में 3 टाइम के हिसाब से, लेकिन इसको डालने के बाद हल्का सा कॉटन कान के अंदर लगा लिया जाता है। तो ये रहता है ईयर में यूज़ करने का तरीका। बाकी ऐसा ही सेम है बच्चों के अंदर डाल सकता है आप एक एक बूंद। बाकी थोड़ा ध्यान दें कि क्या है कि आपकी eyes एंड ईयर पहले की अगर कोई भी दवाइयाँ चल रही हैं तो इसका जो यूज़ करते हैं तो सबसे पहले तो अपने एक बार ज़रूर डॉक्टर से सलाह करके इसका यूज़ करें। बाकी क्या है, अगर आप किसी फार्मासिस्ट से सलाह कर लें, और बाकी जहाँ तक है आई एंड ईयर से किसी के अंदर भी यूज़ करना चाहते हैं तो अपने ज़रूर एक बार डॉक्टर से सलाह करके इसका यूज़ करें। बाकी ये क्या है, ciploxd ड्रॉप जो है आपको मार्केट में बड़े आसानी से मिल भी जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा चर्चित एंड फेमस और काफ़ी ज़्यादा पुराना भी है, तो आपको मार्केट में बड़ा आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन आप अपने डॉक्टर से ही सलाह करके इसका यूज़ करें। बाकी ciploxd ड्रॉप के बारे में मैं आपको यहाँ तक बताना चाहूँगा। बाकी मेरी पूरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरी पूरी वीडियो देख करके इसको लाइक करिएगा, बाकी चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाकी जो नीचे दिया हुआ कमेंट्स बॉक्स उसमें आप कमेंट्स लिख सकते हैं, और बाकी एंड फ्रेंड्स के साथ में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। बाकी बात करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।